पूरी मिलिट्री की पोल खोल कर रखती है नसरला ने एक ऐसा दावा किया है जुसके बाद बन्यामिन नितन्याहू भी सवालों से बच रहे हैं दस मिनिट में हिजबुला ने ऐसा ओपरेशन किया जुसके बाद नितन्याहू को पूरे इस्राइल से कहना पड़ा जाकते रहो देखे रहे हैं पूरे इस्राइल में इस ड्रोन फुटेज ने तहल का मचा दिया है इस बुला दावा कर रहा है कि अब इस्राइल के इंच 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 इलाके और उसके बड़े ठिकानों के तफसील उसके पास है उनकी सही लोकेशन और उनके बड़े राज उनके पास पहुँच चुके है दस मिनट के वीडियो में हेजबुला ने दिखाया इस्राइल का अन्त दस मिनट के वीडियो में नसराला ने दिखाया अपना खुफिया मिशन दस मिनट के वीडियो में क्या हेजबॉला ने खोज निकाला इसरेल का एटम बंप दस मिनट के वीडियो में हेजबॉला ने अपने सबसे बड़े दुश्मन को दिया 440 बोल्ट का जटका दस मिनट का वीडियो देखकर नेतन याहू को पूछना पड़ा वीडियो बनाने वाला ये ड्रोन किसका? जबसे हिजबॉल्ला ने इस्रेल को डराने वाला ये वीडियो जारी किया है नेतन याहू की सरकार के हाथ पाउं फूले हुए है इस्रेल की सेना को समझ भी नहीं आ रहा कि गाजा में हमास से निप्टें या फिर हिजबॉल्ला की नई धमकी से अब तक हिजबॉल्ला ने उत्तरी इस्रेल में नेतन याहू को बहुत बड़ा सत्मा दिया है हिजबॉल्ला का एक एक हमला इस्रेली सेना के रुद्बे पर सर्जिकल स्ट्राइक जैसा है और अब हिजबुल्ला की तरब से जारी की गई ड्रोन फुटेज ने इसरेल के सामने बड़े खत्रे की घंटी बजानी शुरू करती है नए ड्रोन वीडियो में हिजबुल्ला ने दिखाया है कि उसका एक ड्रोन इसरेल के ऊपर ओड रहा है दस मिनट के इस फुटेज में ड्रोन इसरेल के कई शहरों पर ओड़ा है 18 जून 2024 को हिजबुल्ला का जो ड्रोन इसरेल में घुसा वो कई खुफिया ठिकानों की तजवीरें खीच कर वापिस लेपनान ले गया इसरेल उसका कुछ भी नहीं बिगार पाया ये ड्रोन उतरी इसरेल के किर्याद शमोना, नहरिया, सफर, कार्णी, अफुला शहरों से लेकर इसरेल के हाइफा पोर्ट तक उड़ता हुआ दिखाया गया हाइफा पोर्ट पर इसरेल की नेवी का बेस है यहाँ इसरेली नौसेना के शिप खड़े होते हैं इसके अलावा एक्सपोर्ट इंपोर्ट होने वाला सामान भी यहाँ बड़े पैमाने पर स्टोर किया जाता है हाइफा पोर्ट के आसपास की पूरी टोर लेने वाले हेजबुला के ड्रोन ने इसरेल कैम्प में खलबली बचा दी है दस मिनट के वीजो में इस ड्रोन ने ऐसे ऐसे ठिकानों को फिल्माया है जैसे देख करने तन्याहों को मुस्द